हेलो फ्रेंड्स, मैं भावना शर्मा आप सभी को नमस्कार करती हूँ। दोस्तों, आज इस वीडियो में हम ट्रायंगल के बारे में डिस्कस करेंगे। ट्रायंगल को हम त्रिभुज कहते हैं। A triangle is a simple closed figure formed by three line segments. Triangle एक सिंपल क्लोज्ड फिगर है जो तीन लाइन सेगमेंट से मिलकर बनता है। A triangle has three vertices, three sides and three angles. एक ट्रायंगल के पास तीन साइड होते हैं, तीन वर्टिक वर्टेक्स होते हैं और तीन एंगल होते हैं। तो दोस्तों, ये हमारे पास ए बी सी एक ट्रायंगल है। जैसे यहाँ पर दोस्तों हमारे पास एक पॉइंट है और एक यहाँ पॉइंट है और एक यहाँ पॉइंट है। ये दोस्तों हमने थ्री नन कोलिनियर पॉइंट लिए हैं। नन कोलिनियर मतलब जो एक ही लाइन के ऊपर नहीं है। तो ये थ्री पॉइंट लिए। अब इन थ्री पॉइंट्स को अगर हम मिला दें तो हमारे पास जो फिगर बनेगा उसको हम क्या बोलेंगे, ट्रायंगल। ये हमारे पास एक फिगर है, इसको हम क्या बोलेंगे, ट्रायंगल। ट्रायंगल हमारे पास एक ऐसा क्लोज्ड फिगर है जो तीन लाइन सेगमेंट से मिलकर बनता है। लाइन सेगमेंट क्या होता है दोस्तों? लाइन सेगमेंट लाइन का एक पार्ट होता है जिसकी लेंथ फिक्स होती है। लाइन की लेंथ फिक्स नहीं होती, लाइन को हम दोनों साइड से बढ़ा सकते हैं, लेकिन जो हमारे पास लाइन सेगमेंट होता है उसकी लेंथ फिक्स होती है। वो चाहे फोर सेंटीमीटर हो, फाइव सेंटीमीटर हो, कुछ भी हो, उसकी लेंथ क्या होगी, फिक्स होगी। तो अगर हमारे पास थ्री लाइन सेगमेंट से बना हुआ एक फिगर है तो उसको हम क्या बोलेंगे, ट्रायंगल, और वो क्लोज होना चाहिए। यहाँ हमारे पास ए बी सी एक ट्रायंगल है क्योंकि ये एक क्लोज्ड फिगर है और थ्री लाइन सेगमेंट से बना हुआ है। दोस्तों ऐसे हम फिगर अपनी आम लाइफ में भी देखते हैं ट्रायंगल के। जैसे हमारे पास ये एक ट्रायंगल है, ये हमारे पास एक ट्रायंगल है। इसकी दोस्तों हमारे पास ये थ्री साइड्स हैं जैसे आप देख सकते हो, और ये थ्री हमारे पास इसके वर्टेक्स हैं। तो ऐसे ही यहाँ मैंने एक ट्रायंगल बना रखी है। देखो इसमें हमारे पास साइड्स हैं दोस्तों इसकी, वो कौन कौन सी हैं, इसकी थ्री साइड्स हैं, उनके नाम क्या क्या हैं, side A B, side B C और साइड ए सी। तो दोस्तों ये हमारे पास ए बी सी एक ट्रायंगल है। इसके हमारे पास एक साइड ए बी, एक साइड बी सी और एक साइड क्या है, ए सी। ऐसे ही दोस्तों इसके पास थ्री वर्टिसेज हैं, तो वो थ्री वर्टिसेज कौन कौन से हैं, ए B and C. इसके पास थ्री वर्टेक्स हैं हमारे पास। वर्टेक्स दोस्तों जहाँ ये दो साइड्स आपस में मिलती हैं या आपस में कट करती हैं, इसको हम वर्टेक्स बोलते हैं। ऐसे ही दोस्तों यहाँ हमारे पास एक ट्रायंगल के पास एंगल कितने होते हैं? थ्री। ये हमारे पास एंगल ए है, ये हमारे पास एंगल बी है और ये हमारे पास एंगल सी है। एंगल ए को हम एंगल बी ए सी भी लिख सकते हैं, एंगल बी को एंगल ए बी सी भी लिख सकते हैं। यहाँ हमारे पास जो एंगल ए होता है उसको हम एंगल बी ए सी लिखते हैं, जो बी है उसको ए बी सी लिखते हैं और जो हमारे पास सी है उसको बी सी ए लिखते हैं। जो दोस्तों हमारे पास ये एंगल्स हैं, इनको लिखने का तरीका क्या होता है, यहाँ एंगल ए है तो ये ए बीच में आना चाहिए, यहाँ बी है यहाँ बी बीच में आना चाहिए, यहाँ सी है यहाँ सी बीच में आना चाहिए। और सिंपली हम इसको एंगल ए, एंगल बी और एंगल सी भी बोल सकते हैं। तो दोस्तों ट्रायंगल के बारे में हमने क्या-क्या सीखा। ट्रायंगल के पास थ्री साइड्स होती हैं और थ्री ही एंगल होते हैं और थ्री ही वर्टेक्स होते हैं। अब दोस्तों जो हमारे पास ये ट्रायंगल है, जो इसकी साइड्स हैं, ये हमारे पास तीनों साइड इक्वल भी हो सकती हैं और अलग-अलग लेंथ की भी हो सकती हैं। तो जिस टाइप की हमारे पास ट्रायंगल होगी उसी टाइप की उसकी साइड्स होंगी। जैसे दो साइड इक्वल एक अलग हो सकती है, तीनों साइड इक्वल हो सकती हैं। तो इस प्रकार ट्रायंगल हमारे पास कई टाइप की हो सकती है। ऐसे ही हमारे पास एंगल है जो वो 90 डिग्री से का भी हो सकता है, 90 से बड़ा भी हो सकता है, 90 से छोटा भी हो सकता है। तो दोस्तों इस प्रकार ट्रायंगल एंगल के अनुसार भी कई टाइप की होती है। अब हम दोस्तों देखते हैं क्लासिफिकेशन ऑफ ट्रायंगल कि हम ट्रायंगल को कैसे कैसे क्लासिफाई कर सकते हैं। यहाँ हमारे पास क्लासिफिकेशन ऑफ ट्रायंगल है अकॉर्डिंग टू साइड्स और अकॉर्डिंग टू एंगल्स। एंगल के अनुसार भी हम इसके टाइप देखेंगे और साइड्स के अनुसार भी हम इसके टाइप देखेंगे। यहाँ हमारे पास अकॉर्डिंग टू साइड्स है जो वो एंगल थ्री टाइप की होती है, Scalene triangle, equilateral triangle, isosceles triangle. ऐसे ही दोस्तों हमारे पास अकॉर्डिंग टू एंगल भी ट्रायंगल के थ्री टाइप्स हैं, Acute angle triangle, obtuse angle triangle, right angle triangle. इन सभी ट्रायंगल के बारे में दोस्तों हम नेक्स्ट वीडियो में बिल्कुल डिटेल में डिस्कस करेंगे। यहाँ हमने ट्रायंगल के थ्री टाइप देखे जो अकॉर्डिंग टू साइड्स हैं और थ्री टाइप देखे जो अकॉर्डिंग टू एंगल हैं। अब हम देखेंगे दोस्तों ट्रायंगल प्रॉपर्टीज। ट्रायंगल की अपनी कुछ प्रॉपर्टीज हैं, वो क्या क्या हैं। The sum of the interior angles of a triangle is 180 degree. जैसे हमारे पास यहाँ कोई भी ट्रायंगल है एक, ऐसे पी क्यू आर एक ट्रायंगल है, तो the sum of the interior angles, जिसके ये तीन इंटीरियर एंगल हैं दोस्तों, angle P plus angle Q plus angle R, ये हमेशा 180 डिग्री के होंगे। ट्रायंगल के तीनों एंगल का सम हमेशा क्या होगा, 180 डिग्री। सेकंड प्रॉपर्टी है दोस्तों, when two sides of a triangle are added it is always greater than the third sides. अगर हम ट्रायंगल की किन्हीं दो साइडों को ऐड करते हैं तो वो हमेशा थर्ड साइड से क्या होगी, बड़ी। तो दोस्तों हम कोई भी साइड ले सकते हैं, जैसे यहाँ मैंने ली पी क्यू प्लस क्यू आर, दो साइड का सम किया P Q plus Q R, तो ये सम हमेशा ग्रेटर देन होगा थर्ड साइड से। इसके बाद है दोस्तों third property, if the two sides of a triangle are subtracted, अगर हम दो साइड्स को सब्ट्रैक्ट करते हैं, जैसे पी क्यू को अगर हम पी क्यू में से अगर हम क्यू आर को सब्ट्रैक्ट करते हैं तो it is always less than the third side, तो हमेशा ये क्या होगा, थर्ड साइड से लेस होगा। जो इनकी सब्ट्रैक्शन आएगी वो थर्ड साइड से लेस होगी। तो थर्ड, थर्ड प्रॉपर्टी हमें ये बताती है। तो दोस्तों यहाँ हमें ट्रायंगल की तीन प्रॉपर्टी देखी, क्या क्या है। ट्रायंगल के तीनों इंटीरियर एंगल का सम हमेशा 180 डिग्री होगा। अगर हम दो साइड को ऐड करते हैं तो वो जो थर्ड साइड की लेंथ है वो दो साइड की एडिशन है जो वो थर्ड साइड की लेंथ से ज़्यादा होगी। अगर हम दो साइड को सब्ट्रैक्शन करते हैं तो जो सब्ट्रैक्ट करने के बाद आता है वो थर्ड साइड से कम होगा। तो ये हमने प्रॉपर्टी देखी। तो दोस्तों आज हमने सीखा कि ट्रायंगल को, ट्रायंगल क्या है, इसकी डेफिनेशन क्या है, कितने टाइप की ट्रायंगल होती हैं और ट्रायंगल की क्या-क्या प्रॉपर्टीज हैं। नेक्स्ट वीडियो में दोस्तों हम ट्रायंगल के टाइप को डिटेल में डिस्कस करेंगे। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.